नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रेनू यादव। बहुत चर्चित नाम है लॉरेंस विश्नोई और ये नाम तब से बहुत ज़्यादा चर्चाओं में आ गया जब baba siddique का मर्डर हुआ। लगातार ताबड़तोड़ फायर हुए, छह फायर, जहां तीन गोली baba siddique को लगी और बाकी गोलियां अन्य जगहों पर लगी हैं। इसके बाद लगातार जांच हो रही है। लॉरेंस बिश्नोई और उनका गैंग पुलिस के जांच सुरक्षा एजेंसियों के निशाने पर है। ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा क्योंकि लॉरेंस बिश्नोई को लेकर कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं, कई सारे आरोप तो लगे ही हैं, लेकिन ज़रा सोचिए कि जिस परिवार के बेटे ने कभी चाय भी ना पी हो, उसके ऊपर ड्रग्स कोकीन की तस्करी का आरोप लग रहा है, वो जेल में है, तो उनके परिवार वाले किस तरीके से रिएक्ट करेंगे, क्या कहेंगे, ये तमाम बातें। और लॉरेंस कौन था, बचपन में क्या था, किस तरीके का था, आ, क्रिमिनल रिकॉर्ड कब से सामने आया है, कब वो पहली बार जेल गया, क्यों गया, क्या हॉबीज़ थी, क्या पसंद था लॉरेंस बिश्नोई को, और salman khan क्या अगर माफ़ी मांग लेता तो ये जो धमकियां मिली हैं ये ना मिलती, सब कुछ माफ़ हो जाता। बहुत सारी बातें, बहुत सारे सवाल खड़े होते हैं। देखिए आप, लॉरेंस बिश्नोई एक ऐसा नाम जहां लॉरेंस के नाम पर अब फर्जी धमकियां भी मिलने लगी हैं। मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में कई ऐसी खबरें सामने आई हैं जब लोग अपनी धमक बनाने के लिए, डर पैदा करने के लिए अब लॉरेंस बिश्नोई का नाम ले रहे हैं, उस गैंग का सदस्य खुद को बता रहे हैं और अपनी मनमानी कर रहे हैं, दबंगई दिखा रहे हैं। आपको जानना होगा कि लॉरेंस बिश्नोई कौन है और इतनी, इतना डर, इतनी धमक उस नाम की क्यों है। देखिए, किस परिवार से ताल्लुक रखता था, कैसा परिवार है और पुरखों का क्या रिकॉर्ड रहा है, ये तमाम चीज़ें आपको बताएंगे। अठारह सौ सत्तावन का गदर, गदर देखा, फ्रीडम फाइटर भी वो रहे हैं, इनके परिवार के जो पुरखे थे। और खानदान लॉरेंस ऐसे खानदान का बेटा है जिसमें संत, लेखक, जज, वकील और आईबी ऑफिसर थे। देशभक्त था पूरा परिवार, देशभक्त है पूरा परिवार, देश के लिए खुद को न्यौछावर कर देने वाला परिवार है लॉरेंस बिश्नोई का, जो कि अभी कई सारे मामलों में आपराधिक रिकॉर्ड है और अभी जेल में है। साबरमती जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस पर भले ही मर्डर, फिरौती, ड्रग्स, हथियारों की तस्करी के केस चल रहे हैं, लेकिन उसके फुफेरे भाई इंदरपाल उसे क्रिमिनल नहीं मानते हैं। फुफेरे भाई हैं, नाम है इंदरपाल, जो कि उसे क्रिमिनल मानते ही नहीं हैं और उन्होंने कई सारी ऐसी बातें बताई हैं। उनका ये कहना है कि लॉरेंस पर जो आरोप लग रहे हैं वो इसे बिल्कुल भी नहीं मानते हैं। जो आरोप लग रहे हैं इन्हें सही मानने से पहले उनके परिवार की हिस्ट्री जानना लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, तभी तय कर पाएंगे कि लॉरेंस क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता है। देखिए, महाराष्ट्र में ncp नेता baba siddique के मर्डर मामले में लॉरेंस गैंग का नाम आ रहा है और क्रिमिनल बनने की कहानी इसकी यूनिवर्सिटी से ही शुरू हो गई थी। पहली एफआईआर वहीं हुई थी, यानी कि जब वो पढ़ाई कर रहा था यूनिवर्सिटी में ही पहली एफआईआर हुई थी। और पहले लॉरेंस की आ, पहली बार जेल भी कॉलेज स्टूडेंट रहते ही लॉरेंस गया हुआ था। और उससे पहले लॉरेंस की ज़िंदगी कैसी थी, आ, क्या वो करता था, ये भी आपको बताएंगे। <clears throat> देखिए, लॉरेंस के पिता हेड कांस्टेबल थे और दूसरा ये है कि लॉरेंस को उसका परिवार हर हाल में सही रास्ते पे चलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ऐसे कुछ रिकॉर्ड्स आए, ऐसी कुछ बातें हुई कि लॉरेंस एक गलत रास्ते पर निकल पड़ा। हाँ, वो थोड़ी दबंगई दिखाता था, लोगों के बीच में अपनी थोड़ी सी धमक जमाने की कोशिश करता था, लेकिन जो आरोप लग रहे हैं उससे परिवार सिरे से खारिज कर रहा है। दुर दुरातावली गांव दिल्ली से करीब 450 किलोमीटर पंजाब के फाजिल्का ज़िले में है। आ, ये गांव जहां पर लॉरेंस का जन्म हुआ और गांव में घुसते ही एक लाल रंग की शानदार बिल्डिंग दिखाई देती है। गांव वाले इसे महात्मा श्री साहब राम जी राहड़ का मंदिर कहते हैं। साहब राम राहड़ लॉरेंस के परदादा थे और यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग पूजने आते हैं। देखिए, मंदिर में घुसते ही एक बड़ी फोटो लगी है, हवन कुंड है, पूरी व्यवस्थाएं हैं और बिल्डिंग की समय समय पर मरम्मत होती है। घर के दो हिस्से हैं और छत पर एक भगवा झंडा भी लगा हुआ है और दूसरा हिस्सा भी नया बना हुआ है। लॉरेंस के परिवार वालों से बात करने की कोशिश जब हुई तो लॉरेंस के परिवार में कुछ-कुछ लोग सामने आए हैं जिन्होंने लॉरेंस को लेकर कई सारे बातें की हैं। इंदरपाल और लॉरेंस के चचेरे भाई हैं रमेश, जिनका ये कहना है कि जितनी भी बातें कही जा रही हैं वो सब झूठी हैं, लॉरेंस के ऊपर झूठे आरोप लग रहे हैं। इंदरपाल कहते हैं कि साहब राम जी के दो बेटे लक्ष्मी नारायण और गणेश जी राम, जहां पर लगातार अच्छे कामों के लिए जाने जाते थे, उनके पुरखों ने बहुत अच्छा काम किया था। लॉरेंस के पिता लविंदर राहड़ जी विष्णु दत्त के बेटे हैं, गणेश राम जी के बेटे संत कुमार और प्रेम सुज्जी हुए और ये एक उनकी पूरी कमेटी चली आ रही है। संत कुमार जी ने 1978 में जीव रक्षा सभा की नींव रखी थी। देखिए यहाँ पर दो भाई जिन्होंने 1978 में जीव रक्षा सभा की नींव रखी थी और अभी ये इसके प्रेसिडेंट हैं इंदरपाल।
ये भी जानकारी आ रही थी कि इनके जो परिवार से लोग हैं वो हेड कांस्टेबल हैं, पुलिस में हैं, तमाम चीज़ें, लेकिन इसे सिरे से खारिज किया गया। इनका इंदरपाल का कहना है कि परिवार की हिस्ट्री जाननी चाहिए, बिना फैक्ट जाने कुछ भी बोला जा रहा है। लॉरेंस के पिता हेड कांस्टेबल थे ऐसा बोला जा रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं। हमारे खानदान में कोई भी पुलिस में नहीं था, हम ज़मींदार लोग थे, बहुत बड़े ऑफिसर पदों पर भी हमारी पीढ़ियों में लोग रहे हैं, तो वो हेड कांस्टेबल की नौकरी क्यों करेंगे? ये भी कहना है इंदरपाल का, जो कि इनके फुफेरे भाई हैं। एक रमेश है जो कि चचेरे भाई हैं। दो लोगों की बातें निकलकर सामने आ रही हैं लॉरेंस बिश्नोई के परिवार को लेकर। अब देखिए, 110 एकड़ खेती जिसके पास होगी और वो आखिरकार कांस्टेबल क्यों बनेगा, पुलिस की नौकरी क्यों करेगा, ये कहना है इंदरपाल का। परिवार में बड़े-बड़े पदों पर लोग काम कर रहे हैं। इंदरपाल कहते हैं कि वो खुद एडवोकेट हैं, हरियाणा पब्लिक प्रोसिक्यूटर था और पहली पोस्टिंग 1982 में जींद में हुई थी और इस तरीके से लगातार वो कई सारे पदों पर रहकर रिटायर हुए हैं। और अब जिस तरीके के आरोप लॉरेंस के ऊपर लगे उससे पूरे परिवार की कहीं ना कहीं छवि खराब हो रही है। जिन लोगों के साथ उन्होंने काम किया वो भी ये चीज़ नहीं मानते हैं कि लॉरेंस बिश्नोई इस तरीके से कोई भी वारदात कर सकता है जिसके आरोप में लॉरेंस जेल में बंद है। इंदरपाल कहते हैं कि लॉरेंस बिश्नोई दो भाई थे, लॉरेंस के ऊपर जो आरोप लगे उसे जेल भेज दिया गया। अब छोटे भाई को परेशान करने लगे थे अनमोल बिश्नोई को, और इसके चलते इसे बाहर भेज दिया गया था पढ़ाई के लिए। लेकिन उसके बावजूद जो भी आरोप लॉरेंस के ऊपर लगते थे वो छोटे के ऊपर ज़रूर जाते थे और उससे वो काफ़ी परेशान भी हुआ। उसकी ज़िंदगी एक तरीके से कहिए तो बर्बाद हो गई, क्योंकि वो पढ़ाई में बहुत अच्छा था और वो बहुत कुछ करना चाहता था। देखिए, एक भाई के ऊपर जो लगे आरोप थे उससे छोटे भाई का जीवन भी खराब हो गया, वो अच्छे से पढ़ लिख नहीं पाया, ऐसा कहा जा रहा है। ये भी कहा गया कि बीते कुछ दिनों में लगातार जो छोटा भाई था उसको सुरक्षा भी दिलवाई गई है, लेकिन उसके बावजूद डर का माहौल बना रहता है, लोगों का जी पाना मुश्किल हो चला है। लॉरेंस बिश्नोई की खुद की किस तरीके की छवि रही है बचपन से, क्या उसको पसंद था वो भी जान लीजिए एक बार। लॉरेंस के बारे में जब जानकारी अगर चाहना हो तो उनके घर परिवार से बेहतर कोई नहीं बता सकता है। उनके चचेरे भाई रमेश बिश्नोई कहते हैं कि उसे अच्छे कपड़े, महंगे जूते, घुड़सवारी का शौक था, बचपन से शौक था। वो छोटा था तभी वो अपने साथ एक घोड़ी रखता था, जानवरों से बहुत ज़्यादा प्यार करता था। गांव से 12 से 13 किलोमीटर दूर अबोहार है। लॉरेंस वहां के कॉन्वेंट स्कूल से पढ़ा है और खेलने का शौकीन था, फुटबॉल क्रिकेट खूब खेलता था।
बच्चों को भी खेलकर सामान लाकर देता था खेलने का और हमेशा कहता था कि बच्चे खेल में इन्वॉल्व रहेंगे तो नशे से दूर रहेंगे, ये कहना था लॉरेंस बिश्नोई का। खेल को बहुत ज़्यादा वो खेलने के लिए प्रोत्साहित करता था। जो वहाँ पर अन्य छात्र थे, जो लड़के थे, उनको खेल के प्रति जागरूक करता था कि खेलिए ताकि इससे आप बाकी चीज़ों से दूर रहेंगे, शारीरिक रूप से मजबूत रहेंगे। और ये भी कहा जा रहा है कि लॉरेंस ने कभी एक चाय तक नहीं पी है। और दुख इस बात का है, रमेश बोलते हैं जो उनके चचेरे भाई हैं, कि दुख इस बात का है कि उनका नाम ड्रग्स से जोड़ा जा रहा है। आठ से दस साल पहले पेशी के लिए बुलाया गया था और उस दौरान जब उसने लॉरेंस बिश्नोई से बात की, पूछा, तो उनका ये कहना था कि वो एक बार ये मान भी लेते हैं कि हथियारों की तस्करी लॉरेंस ने की है, लेकिन जो कोकीन और ड्रग्स का, हीरोइन का जो आरोप लग रहा है वो सरासर झूठ है। साथ ही ये भी बहुत अफवाह उड़ी थी कि 30 से 40 लाख रुपए परिवार वाले उनको जेल में भेजते हैं लॉरेंस बिश्नोई को, और इस बात से भी साफ तौर पर इनकार किया जा रहा है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जहां जेल में जो आरोपी रहता है उसे खाने पीने का इंतजाम खुद वहां का प्रबंधन करता है और उस पैसे का आखिरकार करेगा क्या, कहाँ लेकर जाएगा अगर वो जेल में है। और ये भी कहना है, salman khan का जिक्र भी वो करते हैं, उनका ये कहना है कि रमेश और जो उनके चाचा हैं, फुफेरे चाचा हैं, उनका ये भी कहना है कि अगर salman khan के जो पिता हैं उनका एक बयान आया था कि अभी सलीम खान का जब ये पूरा घटनाक्रम हुआ था, उनका ये कहना था कि बेटा चींटी तक नहीं मार सकता, यानी कि salman khan एक चींटी तक नहीं मार सकता है। तो ये सवाल पूछा जा रहा है कि फिर कोर्ट ने सलमान को पाँच साल की सज़ा क्यों सुनाई? और अब बिश्नोई समाज के अध्यक्ष ने कहा था कि सलमान एक बार, बिश्नोई समाज के जो अध्यक्ष उनका ये कहना है कि कहा गया था समाज की तरफ से कि एक बार भी अगर salman khan माफ़ी मांग लेते तो शायद हालात ठीक हो जाते, बिश्नोई समाज उन्हें माफ़ कर देता। कोर्ट का काम तो कोर्ट ही देखता है, लेकिन वो माफ़ माफ़ी नहीं मांगेंगे। salman khan का पूरा परिवार घमंडी है, अगर वो माफ़ी मांग लिया होता जिस तरीके से उनके ऊपर हत्या का आरोप लगा है जीव का, तो शायद उसे माफ़ कर दिया जाता। कोर्ट अपनी जो कार्रवाई वो करता रहता, जो कि कर ही रहा है लंबे समय से। अब गांव वालों का भी ये कहना है कि लॉरेंस बहुत अच्छा लड़का था, चंडीगढ़ जाने के बाद पता नहीं उसे क्या हो गया। अब कई दसवीं तक पढ़ाई तो उसने की थी, बहुत अच्छी की थी, उसके बाद वो किस तरीके से ऐसे क्रिमिनल रास्ते पर चला गया। तो आप कुल मिलाकर ये जानिए कि जो लॉरेंस बिश्नोई है वो एक बहुत अच्छे, मजबूत, ज़मींदार, पढ़े लिखे परिवार से ताल्लुक़ रखने वाला लड़का था, जिसने अपने छात्र जीवन बहुत अच्छे से बिताया।
कॉलेज जब पहुंचा तो वहां से विवाद शुरू हुआ, जेल भी गया और उसके बाद से वो लगातार इस रास्ते पर था। लेकिन आज भी उसका परिवार दम भर कर ये बोल रहा है कि लॉरेंस बिश्नोई, जो कि कभी एक चाय भी नहीं पीता है, वो कोकीन, हेरोइन, ड्रग्स की तस्करी कैसे कर सकता है। उन्हें इस बात पर बिल्कुल भरोसा नहीं है। salman khan का जो जिक्र है उस पर भी स्पष्ट किया जा रहा है कि बिश्नोई समाज माफ़ कर देगा अगर salman khan माफ़ी मांग लेगा, लेकिन salman khan और उसका परिवार घमंडी है, वो माफ़ी नहीं मांग रहा है, ये बिश्नोई समाज का कहना है। देखना यही है कि इस पूरे मामले को लेकर जिस तरीके से, क्योंकि ये बहुत लंबे समय के बाद लॉरेंस विश्नोई की तरफ से भी कुछ तथ्य निकल कर सामने आए हैं कि लॉरेंस विश्नोई कौन है, किस परिवार से ताल्लुकात रखता है, आ, कैसा आ, जब बचपना था तो वो कैसा था। जीव जंतुओं को बहुत ज़्यादा बिश्नोई समाज प्रेम करता है, ये आप सभी जानते हैं। और यही कारण है कि जब एक फिल्म की शूटिंग के दौरान ताव ताव में ऐसा कहा जा रहा है कि मार दिया गया था एक जीव को, और उसके बाद से पूरा घटनाक्रम सामने आया है और तब से लगातार सुनवाई भी हो रही है। यहाँ तक कि salman khan को जेल की हवा भी खानी पड़ी थी। और इस पर अगर सलीम खान ये कहते हैं कि उनका बेटा एक चींटी भी नहीं मार सकता है, तो जाहिर सी बात है कि पाँच साल फिर वो जेल में क्यों था। तो तमाम ऐसे सवाल बने हुए हैं लॉरेंस बिश्नोई को लेकर। खासतौर पर जो जानकारी लोगों को चाहिए, लोग जानना चाहते हैं कि आखिरकार ये है कौन, वो आपको बताने की एक छोटी सी कोशिश थी। बाकी इस पूरे मामले को लेकर आप क्या सोचते हैं ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। और तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए News18 MP Chhattisgarh. नमस्कार।